अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप Tarot Reading को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि जुलाई 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं liar and queen of inspiration reverse. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर जुलाई स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है, उतने मोटिवेटेड इस Relationship को लेकर, Partner को लेकर या फिर अदरवाइज कोई भी चीज़ हो सकती है आपके पर्सनल फ्रंट में या प्रोफेशनल फ्रंट में, उसको लेकर महसूस कर रहे हैं। कार्ड्स के हिसाब से देखें तो क्वीन ऑफ इंस्पिरेशन के नीचे लायर का कार्ड है और लायर का कार्ड कहता है कि किसी भी तरीके का, किसी भी लेवल का झूठ आपको बॉदर कर रहा है, आपको परेशान कर रहा है। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है तो ये झूठ किसी की भी तरफ से हो सकता है और फिर से मैं कहूँगी किसी भी फॉर्म में हो सकता है। होता है ना जब Partner हमारे साथ ट्रांसपेरेंसी नहीं रखते हैं या फिर हम अपने Partner के साथ ट्रांसपेरेंट नहीं होते हैं, अगेन किसी भी रीज़न की वजह से, तो वो भी एक झूठ होता है। तो कुछ Aquarius के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपके Partner ने आपसे झूठ बोला या फिर ट्रांसपेरेंसी नहीं रखी या अगेन किसी भी किस्म का एक उनकी तरफ से फेयर एनर्जीज आपको नहीं लग रही हैं, इसलिए आप परेशान हो रहे हैं, आपके एनर्जी लेवल्स लो हैं, या फिर अगर आपने भी ट्रांसपेरेंसी नहीं रखी किसी भी लेवल पे, किसी भी तरीके से उनसे झूठ बोला, तो ये चीज़ आपको बॉदर कर रही है। क्योंकि जब हम भी एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रख पाते हैं या सच नहीं बोलते हैं तो हमें मन ही मन बहुत बुरा लगता है, एक अच्छी फीलिंग नहीं होती। तो फिर से कहूँगी, किसी की भी तरफ से हो सकता है, किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का झूठ हो सकता है जो आपको बॉदर कर रहा है। एंड मिड जुलाई के लिए अवेकनिंग रिवर्स का कार्ड कहता है, इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी एक अवेकनिंग, एक रियलाइजेशन आपको हो रही है। होता है ना कितनी बारी कि हमें डीपर लेवल के लिए चीज़ें पता होती हैं या फिर you know पता होती हैं और हम उनको इग्नोर करते हैं या हम जानने की ही कोशिश नहीं करते, हम बड़े इग्नोरेंट हो जाते हैं, हमें इस चीज़ का एहसास ही नहीं होता है कि ये चीज़ ठीक नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम सिर्फ एक ब्लाइंड ट्रस्ट पे या फिर इतने प्यार में अंधे होते हैं कि बहुत सारी चीज़ों को हम इग्नोर करते हैं, हम उनको you know इतनी अहमियत नहीं देते हैं। हम बोलते हैं चलो भाई छोटी सी बात है, जाने दो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ऐसे करते रहते हैं। और फिर कभी-कभी एक ऐसी बात होती है या फिर जब बार-बार बार-बार एक ही चीज़ ऐसी होती रहती है जो आपको लग रहा है डीपर लेवल के लिए कि ठीक नहीं है, तो फिर एकदम से एक अवेकनिंग होती है, एक रियलाइजेशन होती है। तो इस तरीके की एक एनर्जीज कुछ Aquarius या फिर काफ़ी सारे Aquarius के लिए रह सकती हैं। अब देखिए आपकी खुद की भी एक you know तरफ से बिहेवियर भी रीज़न रह सकता है, Partner की तरफ से भी रह सकता है। तो कहीं फिर से कहूँगी एक अवेकनिंग, एक रियलाइजेशन, एक एहसास सा होता हुआ दिख रहा है। और नीचे टैबू का कार्ड कहता है कि कहीं you know आप डर रहे हैं, एक फियर है कि भाई इस चीज़ को कन्फ्रंट करें ना करें, क्योंकि अवेकनिंग का कार्ड भी रिवर्स है। तो रियलाइजेशन होने के बावजूद शायद उस डायरेक्शन में एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, या अगेन कुछ भी हो सकता है, ये जनरल रीडिंग है, बट कहीं you know जिस तरीके से आपको उस चीज़ से रिलेटेड आगे डिसीजन चॉइस लेनी चाहिए या फिर एक्शन इनिशिएटिव्स लेने चाहिए, आप नहीं ले रहे हैं और शायद इसीलिए स्टक महसूस करते हुए दिख रहे हैं। बहुत ज़्यादा आपको ऐसे लग सकता है कि भाई इस सिचुएशन में अटक गए हैं, ना तो आगे जा पा रहे हैं ना पीछे जा पा रहे हैं। और यहाँ पे हॉस्टिलिटी का कार्ड कहता है कि मन ही मन एक you know अच्छी फीलिंग नहीं हो रही है, गुस्सा है, इरिटेशन है, फ्रस्ट्रेशन है। एंड सरफेस लेवल के लिए थ्री ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा पॉज लेके किसी चीज़ का या तो इंतज़ार कर रहे हैं या फिर फ्यूचर के बारे में आप ज़्यादा सोच रहे हैं। होता है ना कभी-कभी कि हम अभी क्या कर रहे हैं वो हमारे लिए इतना अहम नहीं होता है, बट जो अब हम, हम अभी कर रहे हैं उसके बेसिस पे फ्यूचर में क्या आउटकम होगा, फ्यूचर में इसका क्या एक रिजल्ट होगा, उसके ऊपर हम ज़्यादा फोकस कर रहे होते हैं। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है इनोसेंस, और देखिए आपके लिए यहाँ पे लायर का कार्ड है। तो ये दोनों कार्ड्स कहीं कनेक्टेड हैं। अब यहाँ पे फिर से कहूँगी किसी भी तरीके से किसी भी तरीके की एक गलत बात हो सकती है, हम स्पेसिफिकली झूठ को नहीं पकड़ेंगे या झूठ के बारे में नहीं बात करेंगे, कुछ भी हो सकता है जो आपकी तरफ से फेयर नहीं था या उनकी तरफ से फेयर नहीं था। यहाँ पे इनोसेंस का कार्ड कहता है कि अगर आपको लगता है कि भाई उन्होंने झूठ बोला या फिर उन्होंने कुछ गलत किया, तो मन ही मन आपके Partner को ऐसे लगता है कि वो तो बिल्कुल इनोसेंट है, उनकी कोई गलती नहीं है। या फिर अगर आपकी ही गलती है तो भी आपके Partner के लिए इनोसेंस का कार्ड कहता है, उनको ऐसे लगता है भाई आपने क्यों उनके साथ गलत किया, क्योंकि वो तो बहुत इनोसेंट हैं। तो I hope कि आपको मीनिंग कन्वे हो गया। दोनों ही सिनेरियो में ये दोनों कार्ड्स कनेक्टेड हैं, लायर एंड इनोसेंट। अगर आपके Partner की तरफ से आपको लग रहा है कि भाई उन्होंने झूठ बोला, तो आपके Partner को ये चीज़ बुरी लग रही है कि उनको लग रहा है कि भाई वो तो बिल्कुल इनोसेंट हैं, वो तो बिल्कुल प्योर हैं और उनकी कोई गलत इंटेंशन नहीं थी। और अगर आपने भी गलत किसी भी तरफ से किया या आपकी तरफ से हो गया तो भी उनको लग रहा है कि भाई वो तो बड़े इनोसेंट हैं और वो क्यों इस चीज़ का हर्जाना भरें। जैसे होता है ना कि वो क्यों सफ़र करें। Suffer is actually a very very you know heavy word, but हाँ वो क्यों परेशान हों। और यहाँ पे चैरियट रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं थोड़े से रूड होते हुए दिख रहे हैं, रफ होते हुए दिख रहे हैं, कहीं एक एग्रेसिव एनर्जीज उनकी रहती हुई दिख रही हैं। हो सकता है वो आपको कहें कि भाई वो मूव ऑन करना चाहते हैं इस Relationship से, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, कहीं चीज़ों का कंट्रोल लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नहीं बढ़ पा रहे हैं। और कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपके Partner ट्रैवल करना चाह रहे हैं, उनके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं। और यहाँ पर इमोशंस असेंडिंग, तो ये कार्ड कहता है कि डीपर लेवल के लिए बहुत इमोशनल हो रहे हैं और बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं। हो सकता है ये इमोशंस, ये फीलिंग्स बहुत उनके ऊपर हावी हो रही हैं और इसी वजह से उनकी बातचीत काफ़ी ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड होती हुई दिख रही है, काफ़ी डिफेंसिव हो रहे हैं और हो सकता है आर्ग्यूमेंटेटिव वाली एनर्जीज हों। कभी-कभी होता है ना, हम किसी से हल्का सा भी कुछ कहते हैं, वो आगे से ऐसे हमें चिढ़ के फ्रस्ट्रेट होके जवाब देते हैं कि हमें लगता है कि हमने क्यों ही इनसे बात करी। तो आपके Partner की वैसी वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं जहाँ पे you know बहुत ही ब्लंट तरीके से एक बहुत अपफ्रंट होके बात कर रहे हैं, सरकास्टिकली हो सकता है बात कर रहे हो, थोड़ा सा टोन देकर बात कर रहे हो और एक इरिटेशन फ्रस्ट्रेशन वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। साथ ही साथ आपके Partner बहुत ज़्यादा आपको सोशल मीडिया पे स्टॉक करते हुए दिख रहे हैं, पूरी की पूरी नज़र उनकी आपके ऊपर है कि भाई आप क्या कर रहे हैं, क्या you know कहाँ जा रहे हैं, sort of thing. And end July के लिए यहाँ पे release and ace of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं, सॉरी नहीं अपराइट है, एस ऑफ कप्स अपराइट है। और ये कार्ड कहीं बहुत ही एक प्यार मोहब्बत की बात करता है। रिलीज का कार्ड किसी चीज़ को let go करने की बात करता है। तो हो सकता है कि जो भी उनका गुस्सा है, फ्रस्ट्रेशन है, वो by by the end of the July कहीं वो उसको रिलीज़ कर रहे हैं और बहुत एक प्यार मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं और उनको लग रहा है भाई पुरानी सारी बातें छोड़ो, नए सिरे से चीज़ें शुरू करते हैं, नए सिरे से बहुत ही लविंगली, बहुत ही प्यार मोहब्बत के साथ चीज़ों को एक दूसरे के साथ शुरू करते हैं। अब देखते हैं कि जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जुलाई मंथ के लिए यहाँ पे रिफ्रेश का कार्ड है, तो मन ही मन आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक जो भी चीज़ें बॉदर कर रही हैं उनको एंड करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ऐसा आप कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन की आप दोनों की ये फीलिंग्स हो सकती हैं, दोनों की ये भावना हो सकती है। और सरफेस लेवल के लिए स्ट्रेंथ का कार्ड कहता है शायद इसीलिए कुछ चीज़ें बुरी लग रही हैं, कुछ चीज़ें हर्ट कर रही हैं, फिर भी उनको इग्नोर कर रहे हैं, फिर भी बहुत ही सब्र के साथ लविंगली कंपैशनेटली एक दूसरे के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। लेकिन कहीं मिड जुलाई बहुत ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा है, क्योंकि जो भी आपकी एनर्जीज़ हैं, आपके Partner की एनर्जीज़ हैं, वो ज़्यादा मिड जुलाई में you know बाहर निकलती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी ख़राब हो सकती हैं। ख़राब मैं नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ आप दोनों के बीच में इश्यूज रह सकते हैं। स्पॉइल्ड का कार्ड अगेन इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि कुछ इश्यूज मसले हैं। स्पॉइल्ड मतलब अगेन लिटरल मीनिंग देखें तो ख़राब होना। And page of pentacles reverse का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं, तो थोड़ा सा मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है। थोड़ा सा you know एक जैसे बोलते हैं ना बड़प्पन दिखाने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप बचकाने तरीके से चीज़ों को डील करेंगे तो फिर चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। और हो सकता है कि कुछ Aquarius या उनके Partner को ऐसा लग रहा है कि भाई सिर्फ और सिर्फ इमेच्योरिटी की वजह से ही ये इश्यूज मसले हो रहे हैं। एंड एंड जुलाई के लिए यहाँ पे knight of inspiration reverse and material needs career का कार्ड कहते हैं कि हो सकता है प्रोफेशनल फ्रंट पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक ज़्यादा अटेंशन दे रहे हैं, या फिर इसकी वजह से कुछ इश्यूज मसले हो रहे हैं आप दोनों के बीच में, या आप दोनों में से किसी एक की लाइफ में हो रहे हैं और इसकी वजह से Relationship पे एक असर पड़ रहा है, नेगेटिव असर पड़ रहा है, और कहीं चीज़ों को छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, एक मूवमेंट, एक शिफ्ट चाह रहे हैं, लेकिन उस तरीके से हो नहीं रही है। और कहीं देखिए एक एंक्शियस एनर्जीज रह सकती हैं, कहीं एक रेस्टलेसनेस रह सकती है। तो यहाँ पे देखिए कार्ड्स की तरफ से आपके लिए गाइडेंस यही होगी कि जो भी आप लोग फील कर रहे हैं बहुत लविंगली, बहुत प्यार से एक दूसरे को कम्युनिकेट करें। ताना मार के बात कर रहे हैं तो नहीं करें, क्योंकि कम्युनिकेशन बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है रिलेशनशिप्स में। हम किस तरीके से बात करते हैं, ट्रस्ट मी, वो बहुत बहुत इम्पैक्ट करता है Relationship को। सिंपल सा सेंटेंस प्यार से बोले हुए का अलग मतलब होता है और गुस्से से ताना मार के बोले हुए का अलग मतलब होता है। तो कम्युनिकेशन का ख्याल रखें, मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करें, क्योंकि यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहीं इमेच्योरिटी की वजह से चीज़ों के ख़राब होने की बात करता है। एंड यस, इन चीज़ों का ख्याल रखा तो Relationship में जो एंड ऑफ द जुलाई में एक रेस्टलेसनेस एंजाइटी है वो कहीं बेटर हो सकती है, चीज़ें आप दोनों के बीच में बेटर हो सकती हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।